नमस्कार निजविंग टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ काजनमेटा दोस्तो इस वक्त निजविंग की टीवी निजविंग की टीम जो है वो नारणी अस्पिताल में मौजूद है आपको बता दें कि कल देर शाम चाकू से हमला करने की घटना सामने आए थी जिस बता अपूरा मामला क्या है बाई साहब कितने बज़ें आपको इघटना के बारे में पता लगा जब मेरा बाढ़ मöhता है जब मेरा भाई दुकान गया था तो दुकान से लओट रहा था उसमें अजय ठाकूर पीके घर लओट रहा था दू तो उसके बदू ब़ोला दारू पि सिर्फ इतना सा मामला था कि दारू नहीं पिलाओगे तो फिर जान से हाथ दो जाओगे इस वक्त आपके भाई के स्थिती कैसी है अभी 48 घंटा तक अगर नूर्मल हो जाता है तो ठीक है और नहीं तो जान जा सकते है इसा डॉक्टर नहीं से बताया चुकि डॉक्टर तो क्योंकि बुरी हालत थी भाई साहब की जैसा कि हमें मालूम हुआ है इसके बावजूद आराइनी होस्पिटल ने उन्हें एकसेप्ट किया है और अपनी पूरी जद्दो जहत के बाद अब तक उनको बचा के रखा है और डॉक्टर जितनी कोशिश कर सकते थे उन्होंने पूरी कोशिश की है और तालिस घंटे तक का महलत है और इस बीच अगर उनके स्थिती सुधर जाती है तो बच सकते हैं वरना बाद उनकी जान पे बनाएगी आपको बता दें कि मौके पे थाने को भी इनफॉर्म किया गया था और इस इंफॉर्मेशन के बाद थाने पुलिस के द्वारा तीन लोगों की गिरफतारी भी हुए है अलंकि पकड़ा गया है अब तक गिरफतारी नहीं हुए है आपके साथ ऐसी गटना हुई है आपको क्या लगता है इसके कुछ बड़ी बात हो सकती है पहले कोई लडाए ने ऐसा क्यों हूआ ? अप करते ही क्या है ? नए हुआ काम करी हुआ। जारी है और थाने में बात होने के बाद यह बात मालूम होता है कि यह आपसी विवाद का कोई मामला है अब यह देखने वाली बात होगी इस बात का खुलासा कब तक होता है जोड़े रही न्यूजविंग के टास क्यों साथ काजल महिता न्यूजविंग राची फॉर सीजन अमल्टी कुजीन फैमली रिस्टरॉव फॉर्स्टरॉव विच बेस्ट आन थीब फॉर डिफरेंट सीजन फॉर बुकिंग कॉन्टक नीजविंग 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 धूट सीजन फॉर्स्ट फ्लोर अवर प्लातनूम बजाज नियर खलीफा तावर का कि रूर राची झाल